अवे चले जाते हैं दूर, तो उसको भी आपको टू टाइम्स लिखना है। एंड इसके बाद आपको ये ट्रू फॉल्स करना है, which now we are going to discuss it here on the next page. These are the true false related to this poem. अब हम लोग पोएम को आपको ध्यान में रखना है। Now we will do this exercise. Exercise number A, write T for true और एफ फॉर फॉल्स। आपको यहाँ पे ट्रू, जो ट्रू मतलब सही, फॉल्स मतलब गलत। जो सही है ट्रू उसके लिए आपको टी लिखना है, और जो एफ फॉल्स गलत है उसके लिए आपको यहाँ पर एफ लिखना है। Let's start with this first one. The white sheep are in a ship. क्या जो सारी वाइट शीप थी वो शिप में थी? वो सारे वाइट शिप जहाज़ में थी। शिप पानी वाली जहाज़ को हम कहते हैं। तो क्या वो सारी वाइट शीप थी, जो सारी सफ़ेद भेड़ें हैं ये सारी, वो पानी के जहाज़ में है? नहीं ना, वो तो आसमान में है, क्योंकि वो Clouds हैं मेनली, तो वो Clouds हैं जिनको हम शीप की तरह से देख रहे हैं, तो वो सारे आकाश, आकाश में हैं इस हिल के ऊपर। तो यहाँ पर आंसर हमारा ये क्या हो जाएगा? फॉल्स, क्योंकि ये बोल रहा है कि शिप में है, शिप में तो नहीं थी, तो ये गलत है, तो हम यहाँ लिखेंगे false. Okay, now the next one, the white sheep stand still when the wind stops. White sheep जो है बिल्कुल सीधे रुक जाती है जब हवा बहनी बंद होती है। जब हवा बहनी बंद होती है, स्टॉप होती है हवा, तो क्या वो रुक जाती है? यस, ट्रू है, सही है, क्योंकि जब हवा चलती है तभी तो बादल आगे आगे बढ़ते हैं, और जब हवा रुक जाती है, व्हेन द विंड स्टॉप्स, जब जो विंड है वो स्टॉप हो जाती है, रुक जाती है, तो शीप जो है, जो शीप वाइट शीप जिसको हम क्लाउड को वाइट शीप देख रहे थे, वो भी रुक जाती है, हवा चलेगी तभी तो बहेगी। तो यहाँ पर आंसर हमारा ये ट्रू है, सही है हमारा ये answer. Next, the white sheep walk slowly when the wind blows. जो वाइट शीप है वो धीरे धीरे चलने लगती है जब हवा बहती है। जब हवा बहती है तो Clouds हमारे बह-, चलने लगते हैं, आगे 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 बहने लगते हैं, तो हमारी इस क्लाउड को ही तो हम शीप कह रहे हैं। तो क्या वो भी हमारे हवा के साथ साथ धीरे धीरे आगे बहने लगती है? यस, ट्रू है। हाँ, तो यहाँ पर ही हम टी लिखेंगे ट्रू, क्योंकि जब हवा चलती है तभी तो वाइट शीप उसके आगे आगे बढ़ती है ना, तो ये सही है, तो इसके आगे भी हम ट्रू लिखेंगे।
The sun makes the white sheep walk away slowly. जो सन है क्या उसकी वजह से शीप धीरे धीरे मूव करती है, उसकी वजह से रुकती है क्या? नहीं, सन का नहीं दिया है इसमें, सन की वजह से तो रुकती नहीं है। जब हवा बहनी बंद होती है, जब हवा चलनी रुक जाती है, तब वो धीरे धीरे रुकती है, रुक जाती है। और जब हवा बहने शुरू होती है तब वो धीरे धीरे बहना शुरू करती है, सन की वजह से तो नहीं रुकती है चलती। तो यहाँ पर ये आंसर फॉल्स होगा क्योंकि सन उसको नहीं चलाता है। विंड जब आके बहती है, जब हवा चलती है तब उसके साथ साथ शीप चलती है, सन की वजह से नहीं। तो यहाँ पर ये वाला सेंटेंस हमारा फॉल्स हो जाएगा, गलत, तो हम यहाँ पर एफ लिखेंगे। ठीक है, तो this exercise you also have to do in your copy. I have given you in this worksheet. पहले आपको हार्ड वर्ड से फिनिश करने हैं एंड उसके बाद आपको ये worksheet में ही थर्ड को एक्सरसाइज भी करनी है। Do exercise A page 17, that is write true और फॉल्स। ये सेम एक्सरसाइज है, do exercise ए, ये एक्सरसाइज ए है। आपको ये सेम एक्सरसाइज हार्ड वर्ड्स के बाद आपको कॉपी में करनी है। हार्ड वर्ड्स के बाद नेक्स्ट पे हार्ड वर्ड्स आप कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद नेक्स्ट न्यू पेज में आपको ये एक्सरसाइज करनी है। इस बुक की हेल्प से आपको ये सारा मैटर स्कूल की वेबसाइट पर मिल जाएगा, जो है W W W dot S R M S dot co dot in. तो उस वेबसाइट पे आपको ये सारा मैटर मिल जाएगा, ये पोएम भी मिल जाएगी और ये worksheet मिल जाएगी। तो आपको वहाँ से इसे देखकर सॉल्व करना है, करना है और इस पोएम को अच्छे से लर्न करना है। You have to learn this poem, okay, in the way I have taught you. So thank you for today. Just do your work and complete it. Till then, bye bye, take care.